Hello everyone, मैं हूं आपका होस्ट अंशुमन और आप देख रहे हैं the bihar explorer. जो Sikandarpur Lake का ब्यूटिफिकेशन हो रहा है वहाँ पर मैंने लास्ट टाइम जाकर आपको अपडेट दिया था, तो उम्मीद करते हैं वो वीडियो आपने देखा होगा। उसमें मैंने कम्युनिटी क्लब दिखाया था और नए बिल्डिंग का, जो नया बिल्डिंग बन रहा था वो भी मैंने दिखाया था। और, और जो स्टेडियम से कंपनी बाग तक जो रोड जाता है वो चौड़ीकरण भी हो रहा है, तो वो भी मैंने आपको दिखाया था उस वीडियो में। तो उसमें मैंने बताया था जो सीवरेज का आ, काम से जो पैसा ट्रांसफ़र कर दिया था Sikandarpur Lake front का जो डेवलपमेंट हो रहा था उसमें से कटौती करने के बाद सीवरेज वाला जो काम हो रहा है उसमें 45 करोड़ के आसपास ट्रांसफर, ट्रांसफ़र कर दिया गया था। तो ये चीज़ गलत किया गया था, इस पे स्टेट गवर्नमेंट पैसा देने के लिए तैयार हो गई है। आ, पूरा डिटेल में बात करते हैं क्या है न्यूज़, आइए देखते हैं। तो आप देख सकते हैं दोबारा राशि बढ़ाने की मिल चुकी है सहमति। आपको एग्जैक्ट बता दें 45.52 करोड़ जो है वो कटौती की गई थी इस प्रोजेक्ट में से। तो आपको फ़िलहाल मैं बता दूं कि ये जो कटौती की गई राशि है तो वो बैरिया बस स्टैंड में जो काम चल रहा है उसमें से इसके लिए पैसा ट्रांसफ़र किया जा रहा है, यानी फ़िलहाल के लिए। ये नहीं कि बैरिया बस स्टैंड का काम कम कर दिया जाएगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि बैरिया बस स्टैंड को बनने में टाइम लगेगा तो उसे धीरे धीरे पैसा चाहिए, तो उस हिसाब से स्टेट गवर्नमेंट उसे पैसा देगी। फ़िलहाल में उसके राशि में से कटौती करके, यानी अभी फ़िलहाल में ट्रांसफ़र कर दिया गया हुआ है Sikandarpur Lake front के लिए। और जैसे जैसे बैरिया जो बस स्टैंड का है वो काम बढ़ेगा, वैसे वैसे स्टेट गवर्नमेंट पैसा देते जाएगी बैरिया बस स्टैंड को। तो ये काफ़ी अच्छी खबर है मुजफ्फरपुर वासियों के लिए। एक सौ चौरासी पॉइंट छः तीन करोड़ रुपए का Sikandarpur Lake front का प्रोजेक्ट है। तो जैसा कि मैंने बताया आपको, ये पूरे बिहार का सबसे बड़ा आ, पिकनिक स्पॉट बनने जा रहा है। हालांकि जो मनिका मन है उसका काम जिस हिसाब से बताया जा रहा है, जिस हिसाब से उसका काम होना है, तो वो भी इससे बड़ा स्पॉट हो सकता है। लेकिन फ़िलहाल में शहर के जो अंदर है, सिटी के अंदर की बात कर लें तो सबसे बड़ा पिकनिक स्पॉट बनने जा रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो मनिका मन का साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा है, 126 एकड़ में फैला हुआ है, यानी 7 किलोमीटर के रेंज में मनिका मन फैला हुआ है, तो वो बहुत बड़ा रेंज है। और जो मनिका मन है उसे डेवलप होने में काफ़ी टाइम भी लगेगा उसके साइज़ के वजह से। इसीलिए फ़िलहाल में तो बात कर लें, जून 2024 तक का ही समय दिया गया हुआ है इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए। सबसे बड़ा दिक्कत तो ये फंस रहा है कि अभी तक कितना परसेंट जो है वो काम हुआ है, मैंने ये पिछले वीडियो में दिखाया था, तो 40 से 45% काम हुआ है। और मार्च के बाद जो है वो केंद्र आ, पैसे, पैसा नहीं देगा, यानी साफ भाषा में बोलो तो मार्च के बाद राशि नहीं देगा केंद्र। और मुझे तो देख के लगा कि लगभग एक साल का काम अभी बाकी है वहाँ पे। तो ये सबसे बड़ी दिक्कत की बात हो गई है कि काम समय पे होगा नहीं तो फिर पैसा मिलेगा कैसे, पैसा पूरा नहीं मिलेगा तो फिर पूरा काम नहीं होगा।
सुविधाएं इसमें क्या क्या होंगी इस पर हम फिर से बात कर लेते हैं। तो सौंदर्यकरण के बाद उत्तर बिहार का सबसे बड़ा पिकनिक स्पॉट बनेगा ये। 20 मीटर चौड़ा हो जाएगा करबला रोड, दोनों तरफ से 10-10 मीटर की योजना है। जिला जो जज आवास है उसके ठीक पीछे 600 मीटर का धोबी घाट बनेगा। 3000 मीटर से ज़्यादा लंबा साइकिलिंग ट्रैक और पाथवे होगा। इसमें लगभग साढ़े तीन सौ कार पार्क करने के लिए पार्किंग की व्यवस्था की जा रही है। 1517 वर्ग मीटर में कम्युनिटी क्लब का निर्माण हो रहा है और 2000 वर्ग मीटर का होगा कल्चर गार्डन। और आपको बता दें दो मीटर चौड़ाई वाला होगा ग्रीन बफर जोन और जो वॉकवे होगा वो पाँच मीटर चौड़ाई वाला होगा। इसमें जो है सिर्फ सुविधाएं बताई गई हैं, जो सुविधाएं इसमें मिल रही हैं वो बताया गया है। ये नहीं कि सारा कुछ बता दिया गया है कि क्या क्या बन रहा है। और जैसे कि और भी बहुत कुछ बनना है, जैसे योगा पार्क, म्यूजिकल फाउंटेन लगना है, ये सारे बहुत सारे काम होने हैं इसमें। बात कर ले धोबी घाट की, तो धोबी घाट ठीक तो नहीं लग रहा है सिकंदरपुर लेक के बीच में, बट अब क्या ही किया जा सकता है, इसे बनाना ही पड़ेगा क्योंकि जो तीसरा लेक था जिसमें काम नहीं होने वाला था, जैसे कि मैंने बताया था पिछले वीडियो में, बट अब मैं अब जो पैसा तो मिल ही रहा है तो काम तो होगा ही उसमें, तो उस हिसाब से कोई चॉइस नहीं है। ऑफ कोर्स उन्हें उनका भी कमाना ज़रूरी है। तो मेयर ने फाइनली फैसला ले लिया है कि Sikandarpur Lake में ही धोबी घाट बनेगा, जैसा कि मैंने पिछली अभी तुरंत बताया था आपको। तो चलिए देखते हैं कब तक बनकर तैयार होता है। यहाँ तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। Thanks for watching.